नमस्कार, पेश है मौसम समाचार। हरियाणा राज्य में पिछले तीन दिनों से उत्तर पश्चिमी शीत हवाएँ चलने से मौसम खुश्क परंतु तापमान में, विशेषकर रात्रि तापमान में गिरावट दर्ज की गई तथा पश्चिमी व दक्षिण हरियाणा के कुछ एक स्थानों पर रात्रि तापमान में ज़्यादा गिरावट होने से पाला भी पड़ा है। इस दौरान हरियाणा राज्य में दिन व रात्रि तापमान सामान्य से तीन से पाँच डिग्री सेल्सियस कम दर्ज किया गया है। अब आगामी जो मौसम है वो बताते हैं आपको। मौसम पूर्वानुमान अगले 48 घंटों में अर्थात 21-22 दिसंबर को भी उत्तर पश्चिमी शीत हवाएँ चलने से तापमान में हल्की गिरावट तथा बाद में पश्चिमी विक्षोभ के आंशिक प्रभाव से हवा में बदलाव उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व व पूर्वी हो जाने से 23 व 24 दिसंबर को हरियाणा राज्य में ज़्यादातर स्थानों पर धुंध छाए रहने की संभावना है। परंतु 24 दिसंबर को एक और पश्चिमी विक्षोभ के आंशिक प्रभाव से हरियाणा राज्य के मौसम में बदलाव की संभावना है, जिससे 24 दिसंबर देर रात्रि व 25 दिसंबर को उत्तर हरियाणा के कुछ एक स्थानों पर छुटपुट बूंदाबांदी व अन्य क्षेत्रों में आंशिक बादलवाई रहेगी, जिससे दिन के तापमान में गिरावट परंतु रात्रि तापमान में बढ़ोतरी दर्ज होने की संभावना है। परंतु बाद में इसी पश्चिमी विक्षोभ की सक्रियता बढ़ने तथा पंजाब के ऊपर एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन बनने से 26 दिसंबर रात्रि से राज्य में ज़्यादातर स्थानों पर गरज चमक व हवाओं के साथ हल्की से मध्यम स्तर की बारिश होने की संभावना है। इस तरह से मौसम विभाग द्वारा बताया गया है कि जो 21 और 22 दिसंबर को है, उत्तर पश्चिमी शीत हवाएँ चलेंगी, जिससे हरियाणा राज्य में ठंड बढ़ेगी। वहीं 23 और 24 दिसंबर को हरियाणा राज्य में ज़्यादातर क्षेत्र में धुंध छाए रहने की संभावना है। वहीं 24 दिसंबर रात्रि व 25 दिसंबर को उत्तर हरियाणा के कुछ एक स्थानों पर छुटपुट बूंदाबांदी तथा 26 दिसंबर रात्रि से हरियाणा राज्य के ज़्यादातर क्षेत्रों में गरज चमक व हवाओं के साथ हल्की से मध्यम स्तर की बारिश होने की संभावना जताई गई है। धन्यवाद।